Channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने चाह रहे हैं Royal Challengers Bangalore versus Punjab Kings IPL match जो ही खेला जाएगा चिन्नास्वामी स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, क्या होगी मेरी प्रिडिक्शन इस मैच की, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सब पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो अगर हम बात करें वेन्यू की, तो चिन्नास्वामी स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अभी तक यहाँ पर जो एक सौ पचपन मुकाबले खेले गए हैं, चेजिंग टीम ने ज्यादा बेटर किया है और चौरासी बार जो है चेजिंग टीम ने जो है जीता है मैच। और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है, इवन दो एक सौ पचपन मैच के बाद भी वो एक सौ छियासठ का रहा है, तो क्लियरली बताता है कि यहां पर रन्स बनते हैं। और चिन्नास्वामी में तो यार बहुत बॉल ट्रेवल करती है, तो काफी रन्स जो हैं वो बनते हैं। तो मुझे लगता है जो भी टीम पहले बैटिंग करती है उन्हें कम से कम एक सौ अस्सी का स्कोर जो है वो खड़ा करना होगा, तभी जाके जो है वो डिफेंड कर सकती है, अदरवाइज चेजिंग टीम जो है आसानी से चेज कर लेगी। बात करें हेड टू हेड की, तो हेड टू हेड में जो है तीस मुकाबले खेले गए हैं। सरप्राइजिंगली सत्रह बार जो मैचेस है ना वो पंजाब ने जीते हैं और एक तेरह बार जो है वो जीते हैं आरसीबी ने। और लास्ट के पांच मैच में भी पंजाब ने ज्यादा बेटर किया है, चार मुकाबले उन्होंने जीते हैं। तो अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाना। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, fantasy fortune के नाम से है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के। रेगुलर वीडियोस आपके लिए आ रही हैं, सो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो इस मैच में भी जो मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम्स देने वाला हूं। कल ऑलरेडी मैंने जो है पांच लाख रुपए विन कर लिए हैं ग्रैंड लीग में, तो अभी तो स्टार्टिंग हुई है और आईपीएल में आप विन कर सकते हैं क्योंकि ग्रैंड लीग काफी अच्छी अच्छी आई है। तो यहां पर जो है आप ग्रैंड लीग पे जरूर फोकस कीजिएगा, क्योंकि अगर आप जो है यूजर की तरह आप खेलते हैं, ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करते हैं, तो आपके लिए ग्रैंड लीग विन करना बहुत जरूरी होता है। और जो मैंने कल ग्रैंड लीग विन करी है, आपको पता है, जो मुझे रेगुलर फॉलो करते हैं, मैं रेगुलर ग्रैंड लीग विन करता रहता हूं। तो ये आपके लिए भी एक चीज होती है कि जिनको ये लगता है कि शायद यार आ, कोई भी ऐप जो है वो बोट्स का यूज करती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपकी टीम अच्छी है तो आप भी आसानी से ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप में से कोई ये वीडियो देखकर भी एक आधी ग्रैंड लीग जरूर विन कर जाए। तो चलिए इसी पॉजिटिव पॉजिटिव नोट से जो है स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बात करते हैं यहाँ पर आरसीबी की, तो फैफ डुप्लेसिस ओपन करेंगे विराट कोहली के साथ, रजत पाटीदार हैं, ग्लेन मैक्सवेल हैं, कैमरॉन ग्रीन है, दिनेश कार्तिक, अनुज रावत, करण शर्मा, अल्जारी जोसेफ, मयंक डागर, सिराज, ये आपको खेलते हुए नजर आ जाते हैं। और यश दयाल का जो यूज है वो इंपैक्ट प्लेयर की तरह टीम करने वाली है। वहीं अगर हम बात करें पंजाब की, तो पंजाब जो है यहाँ से शिखर धवन ओपन करेंगे बेयरस्टो के साथ, प्रभसिमरन जो है वो इंपैक्ट प्लेयर की तरह खेलेंगे, फिर सैम कुरन है, जितेश हैं, लिविंगस्टोन है, शशांक सिंह, हरप्रीत बरार, हर्षल पटेल, यहाँ पर चहर, रबाडा और अर्शदीप आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे।
तो आईपीएल स्टार्ट हो गया, विजन इलेवन जो है अपने यूजर्स के लिए एक नया ऑफर लेके आया। सो अगर आप साइन अप करते हो, विजन इलेवन ऐप आपके पास नहीं है तो जब आप साइन अप करते हो FORTUNE REFER CODE यूज कर लेना, F O R T U N E, इसके थ्रू जब आप डाउनलोड कर लोगे तो आपको सौ रुपये का रियल CASH मिल जाएगा। और ये जो अमाउंट है ये आप सीधा जो है इससे कॉन्टेस्ट खेल सकते हो। पहले होता था बोनस होता था जो उतना यूज का नहीं होता था, लेकिन ये स्ट्रेट अवे अभी आपको जो है सौ रुपये मिल रहा है जिससे आप खेल सकते हैं। सो अगर आपके विजन इलेवन ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, इसके थ्रू डाउनलोड कर लो, आपको सौ रुपए का CASH भी मिल जाएगा। पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर आरसीबी की तरफ से, और फैफ डुप्लेसिस ओपन करेंगे यहाँ पर विराट कोहली के साथ। फैफ डुप्लेसिस के काफी अच्छे नंबर है, हेड टू हेड में दस मुकाबलों में लगभग छह सौ रन है, पांच सौ तिरानवे रन है और वेन्यू पे भी शानदार नंबर है और लास्ट मैच में भी अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे थे। सो इंपॉर्टेंट चॉइस बन जाते हैं स्मॉल लीग में, कैप्टन वाइस कैप्टन की भी एक अच्छी चॉइस बनती है। फिर यहाँ पर आएंगे विराट कोहली। यहाँ पर जो है विराट कोहली का इस वेन्यू पे काफी अच्छा रिकॉर्ड है, पंद्रह सौ रन हैं यार इस वेन्यू पे और चौदह मुकाबलों में हेड टू हेड में भी तिरालीस का औसत है। लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए थे, बट इस मैच में मैं उम्मीद करता हूं कि एक बड़ी इनिंग विराट कोहली के बल्ले से आनी चाहिए, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की एक बहुत बढ़िया चॉइस रहती है। रजत पाटीदार है, लास्ट मैच आए और गए तो कुछ खास इन्होंने किया नहीं, आ, लेकिन जो है प्लेयर बहुत शानदार है रजत पाटीदार, तो भाई ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है। सो ग्रैंड लीग में इस खिलाड़ी को आप जरूर ट्राई कीजिएगा। बात कर लेते हैं ग्लेन मैक्सवेल की। सो ग्लेन मैक्सवेल की अगर हम बात करें आ, तो लास्ट मैच में ये भी आते ही आउट हो गए थे, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा था इनको बैटिंग करने ना थोड़ा जल्दी भेज दिया गया था, वहां प्रेशर था और वही था, ये आते ही आउट हो गए। शायद थोड़ा लेट भेजते तो रन करते और जरूरत आने पर आपको बॉलिंग भी करके देते हैं। और यहाँ पर हेड में पांच मैच में एक सौ चार रन है और वेन्यू पे नौ मैच में दो सौ चौहत्तर रन है। इंपॉर्टेंट प्लेयर है कि बैटिंग फर्स्ट करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। फिर यहां पर आएंगे कैमरॉन ग्रीन। लास्ट मैच में काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी, विकेट्स भी निकाले, थोड़े बहुत रन भी किए। हेड टू हेड दो मैच में दो विकेट है और नब्बे रन है। और यहाँ पर जो एक अच्छा खिलाड़ी है, लास्ट मैच में काफी अच्छी बॉलिंग ये कर रहे थे, तो एक इंपॉर्टेंट चॉइस है और ऑलराउंडर सेक्शन से कैप्टन वाइस कैप्टन की भी एक चॉइस बन जाती है। फिर आएंगे दिनेश कार्तिक और अनुज रावत। अब अनुज रावत लास्ट मैच में मैंने लिया था और मुझे बहुत फायदा कराया क्योंकि धोनी और कार्तिक से ज्यादा पॉइंट्स दिए थे। अनुज रावत का देखो, ये किसी भी मैच में ना बैटिंग से भी प्रमोशन मिल सकता है अनुज रावत को, तो अनुज रावत एक अच्छी पिक है। प्लस ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं और डोमेस्टिक में भी अच्छा करके आ रहे हैं और चौके छक्के आपने लास्ट मैच में देख ही लिए होंगे। आ, तो मेरा दोस्त भी है तो मुझे पता है बहुत तगड़ा खिलाड़ी भी है। आ, तो अनुज रावत जो है एक आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाती है। स्मॉल लीग में आप चाहें तो ये एक आपके लिए डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती है। दिनेश कार्तिक फिनिशिंग का रोल करेंगे, बट क्योंकि विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं तो अनुज रावत को जो है हम पहले प्रेफरेंस देने वाले हैं। मयंक डागर बढ़िया खिलाड़ी है, लास्ट मैच में दो ओवर कराए थे और सिर्फ छह रन दिए थे, ठीक है, लेकिन इन्हें अब ओवर पूरे नहीं मिले तो ये कंसर्न रहता है, तो रिस्की रहेंगे स्मॉल लीग के लिए। लेकिन बॉलर अच्छा है तो अगर आप मल्टीपल ग्रैंड लीग लगा रहे हैं तो एक आधी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हैं। करण शर्मा है, लास्ट मैच में एक विकेट निकाल के आ रहे हैं, वेन्यू पे भी चार मैच में सात विकेट्स हैं, तो ये अच्छा कर सकता है खिलाड़ी। सिलेक्शन कम होगा बट स्मॉल लीग में हल्का रिस्की ही रहेंगे, बट ग्रैंड लीग के आप इन्हें जरूर ट्राई आप इन्हें कर सकते हैं।
एल्जारी जोसेफ एक ऐसा खिलाड़ी है जिन्हें आप स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हैं। इवन दो लास्ट मैच में पिटाई हुई और आरसीबी के ना यही रहता है, बैटिंग लाइनअप इतनी स्ट्रांग है लेकिन बॉलिंग जो है ना बहुत जो है साधारण नजर आई लास्ट मैच में भी। लेकिन Alzarri Joseph wicket taking bowler है, रन्स देंगे ये लेकिन ये विकेट्स निकाल सकते हैं, तो इनको आप स्मॉल लीग में भी आप कंसीडर कर सकते हैं या आपको मैच विनिंग परफॉर्मेंस दे सकते हैं। फिर आएंगे सिराज, लास्ट मैच में विकेटलेस गए, पंद्रह मैच में उन्नीस विकेट हैं इस वेन्यू पे, तो एक अच्छी पिक है, चाहे तो ट्राई कर सकते हैं बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। डेथ बॉलिंग में सिराज और जोसेफ आ जाते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, विराट हैं, फैफ डुप्लेसिस, ग्रीन, मैक्सवेल और सिराज, ये कुछ खिलाड़ी हैं जो इस टीम से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वहीं अगर हम बात करें पंजाब किंग्स की, तो उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक कर दिया कीजिए और कमेंट जरूर किया कीजिए कि कौन सी टीम अपनी प्रिडिक्शन जो है कमेंट में जरूर बताया कीजिए। और साथ के साथ अगर अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल सब्सक्राइब कर लो, आपका एक सब्सक्राइब बटन जो है वो मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है, सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। बात करते हैं यहाँ पर शिखर धवन की। शिखर धवन पांच मैच में ज्यादा अच्छे नंबर्स नहीं है इस वेन्यू पे, लेकिन और हेड टू हेड में बहुत अच्छे नंबर नहीं है, बट मुझे लगता है फिर भी एक स्टार्ट मिल जाए इनका इनको और पच्चीस तीस रन जो है मुझे लगता है बना लेने चाहिए। तो इंपॉर्टेंट है प्लेयर क्योंकि ये अच्छी इनिंग खेलता है, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन शायद मैं रिकमेंड नहीं करूंगा इस मैच में। जॉनी बेयरस्टो चार मैच में हेड टू हेड में शानदार नंबर है, लास्ट मैच में आउट हो गए थे, लेकिन ये चिन्ना स्वामी में अच्छा कर सकता है और ओपन कर रहे हैं तो भाई ये अच्छा कर सकता है इस मैच में, आपके लिए एक डिफरेंशियल खिलाड़ी साबित होंगे क्योंकि इनका सिलेक्शन काफी कम है। ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। फिर आएंगे प्रभसिमरन, लास्ट मैच में छब्बीस रन बनाए, अच्छे टच में नजर आ रहे थे। और ये देखो दिन दिन वाला खिलाड़ी है, दस में से एक दो मैच में चलेगा, लेकिन जब चलेगा अच्छा कर सकता है और इंपैक्ट प्लेयर की तरह खेलेंगे, ठीक है ना। तो सिलेक्शन इनका काफी कम होगा, लेकिन आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे। फिर आ जाते हैं सैम कुरन। अब देखो जैसे मैंने लास्ट मैच में भी कहा था, क्योंकि इनकी बॉलिंग से ना इन्हें लास्ट मैच में भी एक ही ओवर मिला था और मैंने लास्ट मैच में आपको बताया भी था क्योंकि अब हर्षल पटेल आ गए हैं, अर्शदीप आ गए हैं, सो सैम कुरन को डेथ में उतना यूज नहीं किया जाएगा, तो इन्हें स्टार्टिंग में यूज किया गया और बॉलिंग में एक ही ओवर किया गया, लेकिन बैटिंग से इन्होंने कमाल किया क्योंकि बैटर ये अच्छे हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट पिक है। लेकिन बॉलिंग से ज्यादा इस बार मुझे इनका रोल जो है वो बैटिंग में नजर आ रहा है। कैप्टन वाइस कैप्टन काफी लोग इन्हें ट्राई करेंगे, आप भी कर सकते हैं आ, क्योंकि एक दो ओवर फिर भी आपको करके देते हैं और सेकंड डाउन बैटिंग करेंगे तो एक अच्छी पिक जरूर बन जाती है। लियाम लिविंगस्टोन है, चार मैच में सत्तानवे रन है, जरूरत आने पर आपको बॉलिंग भी करके देते हैं और ये आपके लिए एक अच्छी पिक है क्योंकि ये रन्स कर सकते हैं। लास्ट मैच में भी साठ पॉइंट देकर आए हैं, तो मेरे हिसाब से एक इंपॉर्टेंट पिक बनती है स्मॉल लीग में। जितेश शर्मा है, जितेश शर्मा को लिविंगस्टोन से पहले भेजा गया था लास्ट टाइम, तो ये बताता है कि भाई जितेश शर्मा में कितनी हिटिंग कैपेबिलिटीज हैं। चार मैच में इक्यासी रन है, प्लस विकेट कीपिंग करते हैं और अच्छा खिलाड़ी है, तो आप इन्हें स्मॉल लीग में मेरे हिसाब से एक सेफ पिक बन जाती है। जितेश शर्मा एक अच्छी पिक रहेगी स्मॉल लीग में। फिर आते हैं शशांक सिंह, लास्ट मैच खेले ना कुछ खास इन्होंने नहीं किया, लेकिन जो एक खेल रहे हैं यही बड़ी बात है क्योंकि ऑक्शन में शशांक सिंह दूसरे पिक करना चाहते हैं पंजाब, बट इनको खरीदा और अब प्लेइंग इलेवन में भी खेल रहे हैं तो काफी बड़ी बात है। लेकिन स्मॉल लीग में या ग्रैंड लीग में उतना रिकमेंड मैं नहीं करूंगा। हरप्रीत बरार एक डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती है। लास्ट मैच में एक विकेट निकाला, पांच मैच में छह विकेट हैं। आरसीबी के अगेंस्ट इन्होंने पहले भी अच्छा किया हुआ है, तो आरसीबी के अगेंस्ट इनको आप ट्राई कर सकते हैं। लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी आपको करके दे देते हैं, तो अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो हरप्रीत बरार आपके लिए एक पिक बन सकती है। हर्षल पटेल फॉर्मर टीम के अगेंस्ट खेलने वाले हैं और मेरे हिसाब से इस वेन्यू पे 10 मैच में 10 विकेट हैं, लास्ट मैच में 2 विकेट निकाले थे। इस टीम में जो है अच्छा करेंगे पंजाब की तरफ से और कल के मैच में मुझे लगता है 2 विकेट निकाल सकते हैं अगर पहले बॉलिंग आ जाती है तो हर्षल पटेल एक मस्ट have pick आपके लिए बन जाएगी। राहुल चाहर है, आठ मैच में छह विकेट है, वेन्यू पे एक में जीरो है। ठीक ठाक बॉलिंग लास्ट मैच में कर रहे थे। आ, रिस्क लेना है तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज जो है ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में रिस्की ही रहेंगे। रबाडा है, सात मैच में हेड टू हेड में शानदार नंबर है इनके, तो ये एक अच्छी पिक बन जाती है स्मॉल लीग में, लेकिन इनका यूज डेथ में शायद उतना ना हो, बट स्टिल बॉलिंग फर्स्ट करते हुए एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें, हर्षल हैं और अर्शदीप हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो धवन है, बेयरस्टो, सैम कुरन, लिविंगस्टोन, यहाँ पर जितेश और हर्षल पटेल और यहाँ पर जो है अर्शदीप, ये कुछ खिलाड़ी हैं जो इस टीम से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बात करते हैं small league captain vice captain की, तो स्मॉल लीग में जो है सैम कुरन एक अच्छी पिक है, विराट कोहली, मैक्सवेल और फैफ डुप्लेसिस। ग्रैंड लीग में कैमरॉन ग्रीन को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, धवन है, बेयरस्टो है और लिविंगस्टोन, ये कुछ खिलाड़ी हैं जिन्हें आप ग्रैंड लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन जो है वो ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं मेरी प्रेडिक्शन क्या रहेगी। मेरी प्रेडिक्शन यानी कि fantasy fortune प्रेडिक्शन में आ, तो हिट प्लेयर कौन से प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग अच्छा कर सकते हैं, तो विराट से जैसा मैंने बोला मैं कल के मैच में एक अच्छी इनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूं, तो मुझे लगता है विराट कोहली यहाँ पर जो है मैक्सवेल अच्छा कर सकते हैं और even Shikhar Dhawan, even दो नंबर्स उनके साथ हैं तो मैं इन्हें ये कहूंगा कि शायद हिट ना रहे, लेकिन एवरेज परफॉर्मेंस जो है 30-40 रन की पारी आपको खेलकर दे सकता है शिखर धवन। तो ये आपके लिए कुछ प्लेयर्स हैं जो अच्छा कर सकते हैं। एवरेज परफॉर्मेंस जो आएंगी इस मैच में, यानी कि कुछ खिलाड़ी ऐसे जो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन वाली परफॉर्मेंस शायद ना दें, तो यहाँ पर जो है लेकिन अच्छा करेंगे। तो सैम करन मुझे लगता है फैंटेसी पॉइंट्स आपको दे ही देंगे, 40-50 पॉइंट्स तो मुझे लगता है दे देंगे। कैमरॉन ग्रीन आपको अच्छे खासे पॉइंट्स दे देंगे और अर्शदीप, ये कुछ खिलाड़ी हैं जो मेरे हिसाब से आपको पॉइंट्स देंगे, बट कैप्टन वाइस कैप्टन वाली परफॉर्मेंस शायद ना आए इस मैच में। ट्रम्प कार्ड पिक की अगर हम बात करें तो यहां पर कुछ ऐसे खिलाड़ी जिनका सिलेक्शन काफी कम होगा लेकिन आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में फायदा करा के दे सकते हैं। तो पहली आ जाती है अनुज रावत। अनुज रावत को बहुत कम लोग स्मॉल लीग में ट्राई करेंगे, लेकिन बहुत अच्छा बैट है और प्लस विकेट कीपिंग कर रहा है, तो एक रिस्की पिक आपके लिए बन सकती है। बेयरस्टो लास्ट मैच में फ्लॉप हुए, सिलेक्शन कम होगा लेकिन नंबर्स अच्छे हैं, तो ये आपके लिए बन जाती है एक डिफरेंशियल खिलाड़ी। यहाँ पर जोसेफ है, लास्ट मैच विकेटलेस गए, अगेन सिलेक्शन कम लेकिन टैलेंट है। हरप्रीत बरार का तो सिलेक्शन बिल्कुल ही नामात्र होने वाला है, लेकिन आरसीबी के अगेंस्ट इन्होंने अच्छा किया है, तो इन्हें आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। पाटीदार को स्मॉल लीग में मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, इन चारों को आप स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हैं। पाटीदार ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं विनर प्रेडिक्शन की, सो, दोनों टीम्स अच्छी हैं और अगर नंबर्स देखें तो पिछले कुछ मैच में जो है पंजाब अच्छा कर रही है, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये वाला मैच जो है आरसीबी कम बैक कर सकती है और आरसीबी ये वाला मुकाबला जो है विन कर सकती है। आपको क्या लगता है कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइएगा। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम।
विकेट कीपिंग सेक्शन
सेक्शन में तीन ऑप्शन आ जाते हैं, जितेश हैं, अनुज हैं और यहाँ पर दिनेश कार्तिक है। मैंने यहाँ पर जितेश को लिया है, बट आप चाहें तो अनुज रावत को भी ट्राई कर सकते हैं और ग्रैंड लीग में दिनेश कार्तिक को ट्राई कर सकते हैं। प्रभ सिमरन इंपैक्ट प्लेयर की तरह खेलेंगे, सिलेक्शन बहुत कम है आ, लेकिन टॉप ऑर्डर में खेलते हैं तो आप इनको आप चाहें तो रख सकते हैं ग्रैंड लीग में। बैटिंग सेक्शन में बात करें, फैफ डुप्लेसिस, विराट, शिखर धवन और बेयरस्टो, चारों को मैंने अपनी टीम में रखा है। आप यहाँ पर रजत पाटीदार है, उनको भी चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में चलें तो मैंने यहाँ पर Sam Curran, Maxwell, Cameron Green और लियाम लिविंगस्टोन को भी अपनी टीम में रखा हुआ है। बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो अर्शदीप और हर्षल पटेल को रखा है। अब आप चाहें तो बेयरस्टो को ड्रॉप कर सकते हैं या फिर लिविंगस्टोन को ड्रॉप कर सकते हैं और उस केस में एक बॉलर जो है सिराज को ले सकते हैं, रबाडा को ले सकते हैं। तो ऑप्शन काफी हैं, जोसेफ का ऑप्शन है, बट अभी के लिए हमारी ये स्मॉल लीग की टीम बन जाती है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। सो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है टेलीग्राम चैनल, सो अभी के अभी ज्वाइन कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन जो है मैंने विराट कोहली को किया, वाइस कैप्टन जो है मैंने मैक्सवेल को किया हुआ है। सैम कुरन, फैफ डुप्लेसिस का भी ऑप्शन है, आप चाहें तो उन्हें भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो टीम वन में जो है हमने विराट कोहली को कैप्टन किया हुआ है और वाइस कैप्टन जो है हमने कैमरॉन ग्रीन को रखा हुआ है। टीम टू की अगर हम बात करें, टीम टू पंजाब के फेवर में बनाई है तो हमने सैम कुरन को कैप्टन किया है और वाइस कैप्टन जो है हमने बेयरस्टो को किया हुआ है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन की तरफ चलें तो यहाँ पर जो है फैफ डुप्लेसिस को कैप्टन करके हमने मैक्सवेल को हमने जो है इस टीम में वाइस कैप्टन किया हुआ है और ये टीम जो है हमने आरसीबी के फेवर में बनाई हुई है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन की तरफ चलें सो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन में जो है हमने मैक्सवेल को कैप्टन किया हुआ है और हर्षल पटेल को हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है। तो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best choice captain vice captain कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.